Subscribe कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 का जुलाई मंथ में कौन-कौन से डिवाइसेस को अपडेट देखने को मिला और आपके डिवाइसेस में कब तक ये अपडेट देखने को मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बात की जाए Realme के ऑफिशियल सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आप Realme के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको Realme का स्मार्टफोन, लैपटॉप और टीवी वगैरह का सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन जो है देखने को मिल जाता है। बात की जाए यहाँ पर स्मार्टफोन की, तो यहाँ पर आपको काफी सारे डिवाइस लिस्ट देखने को मिलता है और साथ ही यहाँ पर अपडेट का इंफॉर्मेशन भी देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दिक्कत ये होती है कि जो भी न्यूली लॉन्चेस डिवाइसेस हैं उसको यहाँ पर अपडेट नहीं किया है और यहाँ पर जो भी सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन देखने को मिलता है वो अभी तक Realme UI 1.0 का ही देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप से दिक्कत यहाँ पर होती है। लेकिन दोस्तों Realme के न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट का इंफॉर्मेशन हमें Realme के ऑफिशियल कम्युनिटी पेज में देखने को मिल जाता है। तो अगर दोस्तों आप Realme community use करते हैं तो आपको पता ही होगा। और अभी दोस्तों जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट हुआ है उसमें किसी किसी डिवाइसेस को जून मंथ का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और किसी किसी डिवाइसेस को जुलाई मंथ का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जुलाई मंथ में डिवाइस लिस्ट की बात करें तो Realme 9i, Realme Narzo 30A, Realme 9 को Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का ओपन बीटा अपडेट और स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme Narzo 50 5G, Realme 8i, Realme Narzo 50 4G के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme GT 2 Pro, Realme C25 and Realme C35 के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का early access update and stable update जो है देखने को मिल चुका है। साथ ही Realme C35, Realme Narzo 50A Prime, Realme GT Neo 2 5G and Realme C25Y के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है।
इसके अलावा Realme Narzo 50A Prime, Realme C31 and Realme C15 Qualcomm edition के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का early access update and stable update जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme C30, Realme 9, Realme C12 के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme Pad, Realme C15 and Realme C21Y के अंदर Realme UI 2.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme C25s, Realme C21 and Realme 9 5G के अंदर Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ जुलाई मंथ का स्टेबल और ओपन बीटा अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। तो ये रहा दोस्तों Realme UI 2.0 and Realme UI 3.0 का जुलाई मंथ में जिन जिन डिवाइसेस को अपडेट देखने को मिला उसका डिवाइस लिस्ट। अब दोस्तों बात की जाए system application update की, तो यहाँ पर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक जो है ऐड कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Realme वाले Realme UI 3.0 and 5.0 का काफी सारे system application का अपडेट जो है प्रोवाइड करवाए हैं। तो अगर दोस्तों इन system application को आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड करके इंस्टॉल और अपडेट कर सकते हैं। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक share सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।